देखिए मुझे पता है आप गुट का स्मोकिंग करते होंगे पान मसाला खाते होंगे तब ही आप इस वीडियो पर आए हैं क्योंकि आप सर्च कर रहे हैं दात पे जो काला पन पीला पन बूरा पन सा चड़ गया है इसे अब कैसे हटाएं तो इस वीडियो पर कुछ ऐसे घर करते हैं दोस्तों उसके पहले नमस्ते मैं दोप्टर शुवता स्वागत करती हूं आप सभी का मेरे चनल शुवता स्टुडियो में अगर आप मेरे चनल पर नहीं है दोस्तों तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और इस वीडियो को पूरा देखें जिब से पहला जो तो उस पर थोड़े से चार-पांच बूंद आप हैटोजन परकसाट के डाले और उसको इस तरह से अपने आगे वाले दातों पे पीछरे दातों पर रब करें दो मिरिट और फिर उसे दो-पांच मिर्ट रहने दे दातों पर उसके बाद आप क्लीन करें आप खुद देख और दूसरी home remedy बहुत ही कमाल की है इसके लिए आपको कुछ भी नहीं एक बनाना लगेगा जी हां हर घर में बनाना आता ही होगा आप खाते ही होंगे तो सेहत भी बनाए और आपके दातों को भी सुन्दर करें बनाना जो होता इसको छिलका होता है वो बहुत जादा उप्य योग में आता है आपके दातों को साफ करने के लिए जो बनाना का पील है इसका जो यह वाइट लेयर होता है इस पर आप थोड़ा सा नमक स्प्रिंकल करके अपने दातों पर रब कीजिएगा जी हां जब आपने दातों पर रब करेंगे तो जितने भी दाग है जो दात को पकड़े हुए हैं वो धीले होने लगेंगे लूज होने लगेंगे और इसका अगर आप यूज करते हैं तो बिल्कुल भी साइड इफेक्टों है ही नहीं और इसके रावाई बहुत ही टेस्टी होता है इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है इरिटेशन नहीं हो होने वाली तो इस होम रेमेडी को आप हफते में तीन बार भी कर सकते हैं और डेफिनेटली हैं आप एक सुन्दर स्माइल पा सकते हैं अब आगे चलते हैं थर्ड डिप पर आप अगर चाहते हैं कि आपके दाथ बहुत ही सुन्दर हो जाए तो डेफिनेटली होम रेमेडी जी हां टमाटो जो होता है उसमें ऐसे एंटी ऑक्सिडेंट होते हैं ब्लीचिंग एजेंट होते हैं जो आपके दातों पे चड़ेवे स्टेंज को उसके पीले पन को भी हटा देते हैं जब भी इस तरह का सेवन करते हैं तो आप पानी का कुल्ला कर लें तुरंत ही पानी का कुल्ला करने से उसके स्टेंज पके नहीं होंगे गहरे नहीं होगे आपके दातों पर और असानी से निकल जाएंगे चोंगम का भी आप उप्योग कर सकते हैं और जादा से जादा पानी पीएं और अच्छी हेल्थी टाइट लें उम्मीद करती हूं वीडियो आपको बहुत हेल्प करेगी अगर पसंद आती है तो बिल्कुल लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें फिर से मिलेंगे एक नए वीडियो में तब तक यह लिए नमस्त करेंगे